Good morning students, correct study point में आप सभी डीएलएड सेकंड सेमेस्टर के स्टूडेंट का स्वागत है। देखिए, इससे पहले हमने पढ़ा था पीमोस्ट, एसओपीटी, इन सब के बारे में हमने हमने जानकारी प्राप्त की थी। और आज हम बात करेंगे बीईपी, जिसे हम कह सकते हैं बेसिक शिक्षा परियोजना हिंदी में बोलते हैं। चलिए देखते हैं बेसिक शिक्षा परियोजना होता क्या है या था क्या। तो देखिए, बेसिक शिक्षा का मुख्य उद्देश्य या मुख्य लक्ष्य सार्वजनिकरण के नामांकन, मतलब कि सबके नामांकन और शिक्षा की अवधि की पूर्णतः शैक्षिक गुणवत्ता में सुधार लाना इसका प्रमुख उद्देश्य था। राज्य, जनपद तथा ग्राम स्तर की संस्थाओं का स्थायीकरण ही उद्देश्यों की प्राप्ति में सहायक हो सकता था। शैक्षिक नियोजन तथा प्रबंधन का विकेंद्रीकरण तथा उसकी प्रभावकारिता में वृद्धि करना ही इस परियोजना का महत्वपूर्ण अंग था। उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा 5 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे से प्रभावी था। प्रारंभ में यह सत्रह जनपदों में क्रियान्वित की गई थी। देखिए, यहाँ पे एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन सकता है आपका कि उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा 5 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे से प्रभावी था और प्रारंभ में सत्रह जनपदों में क्रियान्वित किया गया। तो बेसिक शिक्षा परियोजना के तीन अंग थे। देखिए, पहला था संस्थागत क्षमता में वृद्धि, दूसरा था गुणवत्ता में सुधार तथा पूर्णता, तीसरा था बेसिक शिक्षा तक पहुंच में सुधार। अब देखिए, हम बात करते हैं, थोड़ा सा समय लेते हैं इसको। जैसे आ, कह रहा है कि शिक्षा का सार्वजनिकरण करना इसका प्रमुख उद्देश्य था, मतलब कि जो बेसिक शिक्षा थी वो जन जन तक पहुंचाना ही इसका प्रमुख लक्ष्य था। इसके साथ ही साथ ये राज्य, जनपद तथा ग्राम स्तर की संस्थाओं का स्थायीकरण करके प्रमुख उद्देश्यों की प्राप्ति में सहायक होना इस जो बेसिक शिक्षा परियोजना थी इसका प्रमुख उद्देश्य था। देखिए, इसमें तीनों जो लक्ष्य बताए गए, पहला था संस्थागत क्षमता में वृद्धि। संस्थागत क्षमता मतलब कि जो शिक्षण संस्थाएं हैं उनकी क्षमता में वृद्धि होनी चाहिए, उनमें शत प्रतिशत नामांकन होना चाहिए, बच्चों को विद्यालय सुविधाएं प्रदान करनी चाहिए, ये सारी चीज़ें उसमें होनी चाहिए। सेकंड पॉइंट है गुणवत्ता में सुधार था पूर्णता। गुणवत्ता में सुधार के लिए योग्य शिक्षकों का चयन, उनको प्रशिक्षित करना, नवाचार मतलब कि शिक्षा के क्षेत्र में कुछ नवाचार भी करना और अविकसित छात्रों एवं छात्राओं की शिक्षा की व्यवस्था करना, सतत मूल्यांकन करना, बहुत सारी चीज़ें इसमें सम्मिलित की गई। तीसरा पॉइंट था बेसिक शिक्षा तक पहुंच सुनिश्चित करना, मतलब जो बेसिक शिक्षा थी इस पर सभी की पहुंच हो, मतलब कि समाज का जो एकदम पिछड़ा तबका है वो भी इसमें पार्टिसिपेट कर सके, ऐसी योजना बनाई गई। मतलब इसके अंतर्गत जनपदों में बेसिक शिक्षा तक पहुंच सुनिश्चित करने के उद्देश्य से आसेवी क्षेत्रों में प्रारंभिक विद्यालयों की स्थापना तथा शिक्षा केंद्रों को संचालित करना इसका लक्ष्य था तथा समाज के विशिष्ट वर्ग के बालकों के लिए शिक्षा की व्यवस्था करना इसका प्रमुख उद्देश्य था। तो इस तरह से आपने तीन चीज़ें देखी, संस्थागत क्षमता में वृद्धि, दूसरा गुणवत्ता में सुधार एवं पूर्णता और तीसरा बेसिक शिक्षा तक पहुंच सुनिश्चित करना।
और तीनों ही आपने तीनों के बारे में पढ़ा मतलब संस्थागत क्षमता में वृद्धि मतलब जो हमारी शिक्षण संस्थाएँ हैं उनकी क्षमता में वृद्धि की जाए, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों का नामांकन कराया जाए और अगर आवश्यकता पड़े तो एक दो कमरे और बढ़ाए जाएँ। फिर है उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परियोजना अथवा उत्तर प्रदेश सभी के लिए शिक्षा परियोजना के मूलतः दो कार्य थे। क्या कार्य थे? पहला था प्रबंधकीय व्यवस्था। प्रबंधकीय व्यवस्था के लिए राज्य स्तर पर राज्य परियोजना परिषद, जनपद स्तर पर जिला परियोजना परिषद, विकास खंड स्तर पर ब्लॉक शिक्षा समिति तथा ग्रामीण स्तर पर ग्राम शिक्षा समिति का गठन किया गया। इस तरह से आप देख सकते हैं कि विभिन्न प्रकार की शिक्षा समितियों का गठन किया गया प्रबंधकीय व्यवस्था के लिए, मतलब इसका मैनेजमेंट किस तरह से किया जाएगा उसके लिए विभिन्न प्रकार की शिक्षा समितियों का गठन किया गया। दूसरा अकादमिक व्यवस्था। प्रबंधकीय व्यवस्था के अंतर्गत राज्य स्तर पर राज्य शैक्षिक प्रबंधन एवं प्रशिक्षण संस्थान सीमैट, जनपद स्तर पर जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान डायट, विकास खंड स्तर पर ब्लॉक संसाधन केंद्र बीआरसी तथा न्याय पंचायत स्तर पर न्याय पंचायत संसाधन केंद्र एनपीआरसी की स्थापना की गई। देखिए, आपने नाम सुना होगा बीआरसी का, डायट का, एनपीआरसी का, सीमैट का। तो इन सब की जो व्यवस्था की गई, स्थापना की गई, ये इसीलिए की गई ताकि ये मैनेजमेंट कर सकें, देखरेख कर सकें। महत्वपूर्ण तथ्य इसमें क्या था कि उत्तर प्रदेश शिक्षा बेसिक शिक्षा परियोजना मुख्य बेसिक शिक्षा के समग्र नामांकन एवं गुणात्मक उन्नयन हेतु संचालित की गई। और बेसिक शिक्षा परियोजना का मुख्य उद्देश्य बच्चों की शिक्षा के लिए विद्यालय सुलभ कराना, बच्चों का विद्यालय में नामांकन कराना, शिक्षा में उपलब्ध स्तर बढ़ाना और सतत मूल्यांकन तो साथ में था ही इसके। ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। ओके, thank you, फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में।